पूरे विश्व को इस बात की चर्चा है, लोगों के मुंह में पानी छूटता है, भारत एक बहुत बड़ा बाजार है। पहली नजर में ये लगना बड़ा स्वाभाविक है। मैं कोई बड़ा अर्थशास्त्री नहीं हूं, लेकिन जो देश या जो उद्योगकार या जो व्यापारी भारत को बहुत बड़ा बाजार मानता है, उसने कभी ये सोचा है कि उस बाजार में purchasing power है क्या? उस नागरिक का purchasing power है क्या? उसकी खरीद शक्ति बढ़ी है क्या? अगर वो संख्या में ज्यादा होगा लेकिन purchasing power नहीं होगा और उसके जेब में दम नहीं होगा, तो दुनिया इतने बड़े अवसर को खो देगा। और इसलिए विश्व के उद्योग व्यापार जगत को मैं ये बात कहना चाहता हूं कि आप भारत को सिर्फ बाजार मत मानिए, आप भारत के हर नागरिक को उस पोटेंशियल के रूप में देखिए। जितनी तेजी से भारत का मिडिल क्लास का वर्ग बढ़ेगा, गरीबी से लोग जितनी तेजी से मिडिल क्लास की ओर जाएंगे, उतना ही विश्व के लिए अनुकूल बाजार में वो कन्वर्ट हो सकता है। और गरीबी से मध्यम वर्ग की तरफ ये बल्क बढ़ाना है तो क्या करना होगा? सीधा सीधी बात है, रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने पड़ेंगे। अगर गरीब को रोजगार का अवसर मिलेगा तो उस परिवार की purchasing power बढ़ेगी, गरीब से गरीब की purchasing power बढ़ेगी। आज वो एक चीज लेनी है, तीन रुपया, पांच रुपये, सात रुपये वाली मिलती है तो तीन वाली पसंद करता है, फिर वो क्वालिटी की तरफ जाएगा। अभी गुजारा करने के लिए बह रहा है। रोजगार के अवसर जितने ज्यादा बढ़ेंगे उतना ही purchasing power बढ़ने वाला है, हमारी इकोनॉमी जनरेट होने वाली है। ये रोजगार के अवसर कैसे बढ़ेंगे? अगर आप बाहर से आकर के या यहां के लोग औद्योगिक विकास पर अगर ध्यान नहीं देंगे, manufacturing सेक्टर पर ध्यान नहीं देंगे, रोजगार के अवसर उपलब्ध नहीं कराएंगे, तो ये पूरा चक्र कभी पूर्ण होने वाला नहीं है। और इसलिए हम make in India की जब बात करते हैं तब सिर्फ आपको एक कॉम्पिटिटिव सिचुएशन के लिए ही हम ऑफर कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। जब हम आपको make in India की बात करते हैं तब आपके उत्पादन के लिए एक बहुत बड़ा बाजार अपने आप खड़ा करने का हम अवसर देते हैं। और आखिरकार मैन्युफैक्चरर को कॉस्ट इफेक्टिव मैन्युफैक्चर की जितनी आवश्यकता है उतनी ही उसको हैंडसम बायर की भी जरूरत होती है, तभी तो उसकी गाड़ी चलती है।
Speculations are rife that the dashing dynamo of Indian cricket Yuvraj Singh is all set to join the Saffron Brigade sooner than later.